So hey guys, welcome back to my another video. तो ये है वीडियो पार्ट टू, जो कि मैं पहले वीडियो डाल चुका हूँ Jagannath Dham की, jagannath Subhadra Balaram की ये वाला painting का जो मैं आउटलाइन बनाया है उसका वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ। वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप अगर देखे नहीं हो तो जाके चेक कर सकते हो वो वाला वीडियो। तो वही मैं आज कलर करने वाला हूँ, आप देख ही सकते हो मैं कलरिंग स्टार्ट कर दी है, ठीक है। और ये है मेरा रेफरेंस फ़ोटो, जिसको देख के मैं धीरे धीरे करके बना रहा हूँ, मीन्स ऑब्जर्व करके क्या क्या कलर है। इसको मैं वाटर कलर कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं कैमल का आर्टिस्ट ग्रेड का वाटर कलर का इस्तेमाल कर रहा हूँ ये इस वीडियो पे। और पेपर मैंने नॉर्मल सी हैंडमेड पेपर लिया है, जो किसी भी स्टेशनरी लोकल शॉप से मिल जाएगा आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में आराम से मिल जाएगा, ठीक है। आप देख लेना, वो वाला पेपर ये जो है हैंडमेड पेपर मैं यूज़ कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है वाटर कलर करने के लिए। और वाटर कलर का तो आपको बता ही दिया, स्क्रीन में दिख रहा होगा आपको, ये वाला वाटर कलर मैं इस drawing में इस्तेमाल किया हूँ। और ब्रशेस का बात करें तो नॉर्मल जो शॉप में ब्रशेस मिलता है, एकदम नेचुरल हेयर का ब्रशेस, उसी का ब्रशेस मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो सारे आर्टिस्ट, बिगिनर जो आर्टिस्ट है वो करते हैं, ठीक है। और वाटर कलर करने के लिए जो नेचुरल हेयर का ब्रशेस है वो सही रहता है, वाटर कलर करने के लिए बहुत अच्छा रहता है। तो आपको मैं रिकमेंड करूँगा तो नेचुरल हेयर का ब्रश ले, उससे से वाटर कलर करें तो अच्छा रहेगा। तो आप देख ही सकते हो। और ये वीडियो मैं पूरा कलरिंग नहीं दिखाऊंगा तो बहुत ही लंबा वीडियो बन जाएगा। तो इस वीडियो में मैं ये सुभद्रा जी जो है उसका थोड़ा कलरिंग दिखाऊंगा, jagannath का पूरा जो कलर है पूरा एकदम फिनिशिंग तक jagannath का कलर आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो मैं धीरे धीरे इधर सुभद्रा बलराम को भी कलर कर रहा हूँ, ठीक है, बट कंप्लीट मैं पूरा jagannath को कर दूंगा। आप देख ही सकते हो मैं अभी जो ज्वेलरी पार्ट है, मुकुट वगैरह, उसमें कलरिंग कर रहा हूँ, एकदम लाइट टोन से डार्क टोन तक जा रहा हूँ। और इस पेपर में अगर काम करोगे तो थर्ड टोन तक आपको काम करना होगा, ठीक है। ज़्यादा टोन दोगे तो अच्छा नहीं लगेगा, जितना कम टोन दोगे उतनी अच्छा लगेगा। तो ये मैं थोड़ा डिटेलिंग कर रहा हूँ। और हाँ, एक और बात में मैं वाटर कलर के साथ इसमें थोड़ा फैब्रिक कलर का भी इस्तेमाल कर रहा हूँ। फैब्रिक एक्रेलिक कलर जो मिलता है, ठीक है, छोटा छोटा सीसी वगैरह होता है ना ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, उसी कलर को मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ थोड़ा डिटेलिंग करने में, जैसे कि तिलक वगैरह हो गया, थोड़ा ज्वेलरी वगैरह और <clears throat> गले में जो हार होते हैं, ये सब करने में, तो उसमें मैं थोड़ा एक्रेलिक कलर का इस्तेमाल करने वाला हूँ। देखने में बहुत ही बढ़िया लगा। तो अभी देख सकते हो मैं jagannath जी का जो फेस है उसमें काम कर रहा हूँ, आइस में, आइस लाल लाल रहता है ना, बैकग्राउंड थोड़ा बॉर्डर टाइप, वो मैं बना रहा हूँ। देखो कितना देखने में कितना अच्छा लग रहा है। ये जो drawing मैंने बनाया है ये मैं ग्रिड मेथड का इस्तेमाल करके नहीं बनाया, एकदम नॉर्मल सी मैंने थोड़ा मेजरमेंट ले लिया था। इधर jagannath, इधर सुभद्रा, इधर बलराम बनेगा और पीछे मंदिर वगैरह, उसके ऊपर थोड़ा मंदिर के नीचे थोड़ा इधर हरियाली में बना दिया है, ठीक है। दिखने में अच्छा रहेगा, जैसे कि फ़ोटो फ्रेम या पिक्चर में रहता है, तो उसी को देख के मैंने बनाया है, आप देख ही सकते हो।
तो आप धीरे धीरे नोटिस करते जाओ, देखते जाओ कैसे कैसे मैं कलरिंग को कर रहा हूँ। और इसको करने में मैं एक दिन समय नहीं लिया, दो तीन दिन लेकर धीरे धीरे करके बना हुई ये वाला drawing को। और गाइस मेरे पास कोई सॉफ्ट लाइट वगैरह नहीं है, तो मैं भी एक सॉफ्ट लाइट बनाने की ट्राई करूँगा, क्योंकि अब देख ही रहे हो drawing में कैसे मेरे हैंड का जो शैडो है वो drawing में कैसे गिर रहा है। मेरा जो ऊपर वाला लाइट है उसी के वजह से तो लाइटनिंग में थोड़ा दिक्कत है, उसी को अब इग्नोर करना, ठीक है। और बैकग्राउंड में कोई नॉइज़ वगैरह आ रहा है तो प्लीज़ इग्नोर करना, मेरे पास कोई माइक नहीं है, कोई अच्छा खासा माइक नहीं है। और मेरा फ़ोन का जो three point five M M jack है वो भी ख़राब है, तो मैं कोई नॉर्मल सी माइक ख़रीद के यूज़ भी नहीं कर सकता। तो मैं इसी वीडियो को ब्लूटूथ का जो माइक आता है ना, ब्लूटूथ वगैरह जो नेक बैंड, उसी का माइक से मैं बोल रहा हूँ, हेडफोन का जो माइक है उसको यूज़ करके मैं ये वीडियो में voiceover डाल रहा हूँ। तो थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है वीडियो बनाने के लिए और drawing को करने के लिए। बाकी मेरे को drawing करने में बहुत मज़ा लगता है जब मैं drawing करता हूँ, ये मेरा एक टाइप का पैशन आप बोल सकते हो। और मैं तो स्टूडेंट को drawing भी सिखाता हूँ, ठीक है। तो अगर drawing कैसे मैं सिखाता हूँ उसका कोई वीडियो चाहिए होगा तो मैं डाल दूँगा यूट्यूब पे। तो अभी आप देख ही सकते हो मैं jagannath का जो आउटलाइन का बॉर्डरिंग है वो डाल रहा हूँ रेड कलर से। ये जो ब्रशेस ब्रश मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये ब्रश मेरे को जो एक डिब्बा आता है ना फेबर कैस्टेल का, सॉरी फेबर कैस्टेल का नहीं, क्या बोल रहा हूँ, एक्रेलिक कलर का जो डिब्बा आता है ना फेब्रिकल का एक्रेलिक कलर, उसमें से फ्री मिला है ये ब्रशेस। फाइन आर्ट्स का ब्रशेस है, एकदम जीरो ब्रश, बहुत ही अच्छा काम करता है एकदम। ये इस इसी ब्रश को मैं वाटर कलर में इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूँ, ये एक सिंथेटिक ब्रश है बट थोड़ा डिटेलिंग करने में के लिए ये ब्रश बहुत ही अच्छा है। बाकी मैं नेचुरल हेयर का ब्रश ही इस्तेमाल करूँगा क्योंकि वो बहुत सही रहता है काम करने में, ठीक है। तो अभी मैं देखो फेस का जो ब्लैक कलर है jagannath का, वो मैं कर रहा हूँ धीरे धीरे करके। और ये वाला जो हैंडमेड पेपर है इसमें काम करने में आपको थोड़ा दिक्कत हो भी सकता है क्योंकि ये बहुत ही रफ स्ट्रक्चर है, ठीक है, बहुत ही रफ स्ट्रक्चर है, तो कलर जल्दी सूख नहीं जाता है, थोड़ा वेट पेपर वेट रहता है, जैसे कि वाटर कलर करने के लिए अगर कलर थोड़ा वेट रहे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। और इसको करने में थोड़ा आपको दिक्कत हो सकता है अगर आप पहली बार कर रहे हो। अगर आपको प्रैक्टिस है हैंडमेड पेपर में तो ये जैसा कि नॉर्मल हैंडमेड मैंने बोला है, ये इसका टेक्सचर थोड़ा अलग है। मैं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाऊँ कि हैंडमेड पेपर किस तरह होते हैं, ठीक है, और स्टेशनरी स्टॉप में इजीली अवेलेबल हो जाता है। सब बिगिनर आर्टिस्ट हैंडमेड पेपर में ही इस यूज़ करते हैं वाटर कलर करने के लिए। बाकी अगर आप कोई ब्रस्टो का पेपर ये जो और क्या कंपनी होता है उसका पेपर जो अब आर्चिस का ये वाला यूज़ करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। ब्रस्टो एंड आर्चिस का कंपनी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा पेपर बनाता है, तो वो कंपनी बहुत अच्छा बनाता है, तो उस कंपनी का भी इस्तेमाल करोगे तो अच्छा रहेगा। और बाकी देखो मैं ना ये वाला कर दिया है पूरा तिलक वगैरह, वो वीडियो थोड़ा कट गया था, नहीं हुआ था, मेरा स्टोरेज फुल हो गया था। तो मैं देखो ये वाला जो फैब्रिक कलर है उसको इस्तेमाल करके ज्वेलरी वगैरह एकदम डिटेलिंग कर रहा हूँ। बाकी मेरे को कमेंट में बताना कि कैसा हुआ है jagannath का drawing, अच्छा लगे तो कमेंट कर देना। तो गाइस अब देख ही सकते हो ये drawing. तो मिलते हैं पार्ट थ्री वीडियो में। Bye guys.